सो hello friends, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं कि आप kinemaster से अपनी free fire video को slow motion kaise kar sakte हो। अगर दोस्तों आप किसी भी free fire video को kinemaster से slow motion करना चाहते हो, उसे slow motion में एडिट करना चाहते हो, तो दोस्तों वीडियो को कंप्लीट देखना। आज की इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं कि आप free fire video को kinemaster से एडिट करके slow motion kaise kar sakte हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सिखाते हैं। दोस्तों free fire video kinemaster से slow motion करने के लिए सिंपली क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में kinemaster को ओपन कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे आप देखते हो मेरे मोबाइल में kinemaster ओपन हो चुका है। kinemaster ओपन होने के बाद दोस्तों सबसे पहले क्या करना, जिस free fire video को slow motion में एडिट करना है वो दोस्तों यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ से मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले उस वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ जिस वीडियो को मैं slow motion में एडिट करने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखते हो मैं वीडियो सेलेक्ट कर लिया और दोस्तों मेरा वीडियो यहाँ पे आ चुका है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो को चला के दिखा देता हूँ कि किस वीडियो को मैं slow motion करने वाला हूँ। तो दोस्तों एक बार आप वीडियो को सुन लीजिए। जैसा कि दोस्तों अभी आपको वीडियो को देख लिया है, वीडियो में कहीं पर भी slow motion नहीं है। तो दोस्तों इस वीडियो को मैं slow motion करने वाला हूं और दोस्तों आपको सिखाने वाला हूं कि आप भी अपनी free fire video को slow motion kaise kar sakte हो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, आपको वीडियो सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखते हो आपकी वीडियो आ जाएगी। और दोस्तों यहाँ पे आपको किस जगह से slow motion करना है वीडियो को, वो दोस्तों यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखते हो मैं यहाँ से जो कि ये हेड लगा रहा है उसे डाउन कर रहा है बंदे को, तो दोस्तों यहाँ पे मैं slow motion कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैं इस वीडियो को कट कर देता हूँ। वीडियो को कट करने के लिए सिंपली क्या करना, मेरे चैनल पे आपको ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो मिल जाएगी कि आप वीडियो को कट कैसे कर सकते हो। और भी दोस्तों यहाँ पे आप देखते हो मैं अभी वीडियो को कट कर रहा हूँ। और दोस्तों यहाँ पे आपको थोड़ा सा फिर से आगे ले लेता हूँ। और दोस्तों यहाँ पे वो हेड लगा रहा है, यहाँ पे आप देखते हो ये जो हेड लग चुका है, फिर से मैं वीडियो को यहाँ से कट कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखते हो ये हमारा बीच का भाग है जो यहाँ पे आप देखते हो इसे मैं slow motion करने वाला हूँ। और दोस्तों यहाँ पे आप देखो तो आप देखते हो हमारी वीडियो slow motion में एडिट हो चुकी है। और भी दोस्तों आप कहीं से भी चाहो तो यहाँ पे कर सकते हो। यहाँ पे आप देखते हो बिल्कुल slow motion आपको वीडियो दिखाई दे रही है, जो कि दोस्तों यहाँ पे आप देखते हो मैं जो पटा कटा हुआ भाग था बीच में से उसको मैंने slow motion किया है। यहाँ पे आप देखते हो slow motion में दौड़ आपको दिखाई दे रही होगी जो बंदे को देखने जा रहा है यहाँ पे। और दोस्तों यहाँ पे आप देखते हो यहाँ पे मैं कोई भी slow motion नहीं कर रखा है, जो कि स्पीड आपको दिखाई दे रही होगी। दोस्तों इस वीडियो के जरिए मैं आपको सिखाने वाला था कि आप अपनी free fire की किसी भी वीडियो को slow motion kaise kar sakte हो kinemaster से। तो दोस्तों यहाँ से आप कहीं से भी अगर चाहो, कहीं से भी अगर आपका हेड लगाते हो किसी बंदे को या फिर किसी बंदे को कहीं पर भी आप डाउन करते हो, तो दोस्तों यहाँ पे आप अपनी वीडियो को कट करके slow motion में कर सकते हो। यहाँ पे आप देखते हो जैसा कि मैंने अभी आपको दिखाया था, इसको मैंने अभी slow motion में एडिट किया है। जैसा कि दोस्तों आप भी अपनी free fire video को slow motion में एडिट कर सकते हो kinemaster से। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा आप सीख गए होंगे कि free fire video को slow motion kaise करें। अगर दोस्तों आप सीख गए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना।
अगर दोस्तों आपको इस चैनल से कुछ सीखने को मिलता है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।